शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें हमें सुनिया पे पूरी पूरी नजर रखने हैं हमें इस बात की जड़ तक महुचना होगा कि वो आदमी कौन था हाँ पापा क्या मैं अभी आती हूँ क्या हुआ शदा हुआ क्या है ममी जी पापा का फोन आया था कीर्थी की तब्यद बहुत बिगड़ गई है पापा घर पे अकेले है मुझे जाना होगा अरे बेटा तो नैना भाबी चली जाएंगी मेना तुम्हें जाने की क्या ज़रूरत है ममी जी मेरा वहाँ जाना बहुत जरूरी है बेटा तुम जल्दी से जाओ सक्षम जी कुछ तुमारी जरूर पढ़ सथती जीटिए जानाताओ संबल का चारा। जी जकुद का अगर संभालने के पहले जरूरी जुपना माईक के बचाना है ज़रूर्ड क्या कर रहाए इई बेटा दवा भी निखारी हो खाना भी निखा रही हो तूर थोड़ा से खाल वेटा थोड़ा से कालो किर्थी बिटा पापा क्या हुआ किर्थी को देखो ना बेटा ना दवा खा रही है ना खाना खा रही है इसको देखने डॉक्टर आया था जा रहाता अगर खाना नी खाएगी तो इसको आश्पिटल में एडमेट करना पड़ेगा अब तुम ही समझा सकती है उसे खेलो बेटा और इसे खाना के लाओ ठीके पापा आप जा के आराम कर लीजे मैं ध्यान रखती है उसका क्या है किर्थी ऐसी बीमार के तरह यहां बैठी है चल खाना था ले यह ले वो कोई? नए हमें ने खाना कीर्थी तु क्या अपने जित के कारण अपने आने वाले बच्चे को भी भूका रखे की क्या तेख अब तुने एक बार यह बीमार होने का नखरा किया है तो दो लगाउंगी तुझे चल खाना खा समझा समझा के ठक गई हो तुझे कीर्थी लेकिन तू है कि मेरी एक भी बात नहीं मानती है कितनी बाहर कहा है तुझे अपने घुसे पर काबू रख बड़ों की बाते सुना कर उनको समझा कर लेकिन नहीं तुझे तो बस चीकना है चिलाना है हाथ उठाना है बस यही करना है न चल खा जानती है न खीरती जब ममी घर पे नहीं होती है तो पापा कितना परिशान हो जाते हैं कब बड़ी होगी तू यह पानी पी अभी ठीक है चल जल्दी से खाना खतम कर अरे मैं तो घर पे बताना ही भूल गई कि मैं आज रात तेरे साथ ही रुपने वाली हूँ तू जल्दी से यह खाना खतम कर किरती क्योंकि कल हम दोनों शॉपिंग पे जाएंगे पक्का दिदू? हाँ पक्का लेकिन उसके लिए तुझे जल्दी से यह खाना खतम करना पड़ेगा अरे अभे पेटा नाश्ता तयार है आजा बैटके नाश्ता कर ले हाँ ममी श्रदा का है? अरे कल से वह माइके से लौटी कहा है हलो? श्रदा कहा हो तुम? तुम भूले ही आज बैंक जाना थाना है डॉकुमेंट साइन करने है एक पार जब मैडम माइके पहुंच जाती तो जैसे इसकी यादाश्ती को लिए जाती बदाने अब कर उसके दर्शन होगे अबे आज नहीं हो पाएगा वह आज मैं कीर्थी के साथ हो अच्छा ठीक है मैं सारे डॉकुमेंट दफतर में लिया तो तुम वहीं साइन कर गया लगता है मैडम के आज मी दर्शन ही होगे माई के मैं बैटके चैन की बीम बचा रही होगे और हम यहां पस काम भी करते रहे अरे मम्मी क्या बूले जा रही हूँ अच्छा ठीक है यह काम करता हूँ मैं जल्दी से ओफिस मिलता हूं तो मैं तरसल मैंने ओफिस में भी चुट्टी के लिए बोल रखा है आज मैं कीर्ती के साथ बाहर जा रही हूं उसके लिए कुछ सामान खड़ी थी कीर्ती कल तक तो उसकी तबियत खराब थी आज तुम दोनों गूमने निकल गए नहीं अभै ऐसी बात नहीं है कीर्ती सचमुच बहुत परिशान है हाँ उसी को तो परिशानी दिख रही है तुम्हें आज कर हम समदिखे कहा रहे है तुम्हें सही गलत सब तो भूल चुकी हो तुम कीर्ती क्या हुआ चले सिर्फ आपके बोलने पर हम जा रहें दीदू वरना हाँ तो सब हमें भूली गया तुझे पता है तेरी सासो माने चार बार फोन किया है तेरे बार में पूछने के लिए कि तेरी तब्यत कैसी है तुझे इसले फोन नहीं किया क्योंकि उन्तु पता था कि तुझ सो रही थी चले पर वरुन जी ने तो कॉल नहीं किया ना यह क्या किया तुमने अब ने उससे बिना पूछे मुझे बिना बदाय तुझे रेजिगनेशन लेटे देरी ऐसा नहीं होगा देखो वरुन मेरी वज़ा से कीरती और तुम्हारे बीच पर परिशानी और बढ़ने नहीं दे सकती तुझे वो हम देख लेंगे लेकिन उसके लिए तुम्हें अपना काम चोड़ने की ज़रुद नहीं है और तुम देखना कीरती तुमसे माफी मांगेंगी ज़रूर यही वरुट जब उसके कोई गल्ती ही नहीं है तुम्हाफी क्यों मांगेंगी सचकाउं तो मुझे भी बहुत बुरा लगा था पर बात पे मैंने बहुत सोचा हम दोनों की दोस्ती उसके लिए एक्दम से जटका जैसा था कीरती के जगह कोई और होती तो उसे भी अच्छा नहीं लगता लेकिन अबनीक यह हमारे घर का मामल है इसके लिए तुम अपने काम का नुकसान क्यों कर रही है क्योंकि वरुल इससे बात और भी जादा बिगड़ सकती है समझो बात को ऐसा मत कर यार अपने काम पर इसर मत पढ़ने थे और मुझे भी तेरी जरुवत चल आप बैटे देख तु चुंता मत कर मैं अफिस में बात करूँगा सब भी को जाएगा तो यह है आप दोनों का अप्स यह चल रहा है काम कीती मैं वरुन को बस वही बता रही थी कि मैं तो तुम अब वरुन जी को हमारे खिला भड़का भी रही हो और आप अपने तु बेश हन्मी की हाथ पार कर दिये अफिस नहीं घर नहीं यहां बाहर खुले वे आशी कर रहे है हाथ पार तुम ने किया कीरती हर एक तरफ अपनी जो तुम्हारी खाते है अपनी नौकरी को दाउं पे लगा रही है वरुन नहीं नहीं क्यू थोड़ोगी तुम जो क्यू तहिन है आप तोनों को हमारे लिए खुरवानी अरे घूमिये फिर ये याशी करिये सब मुझे कह रहे थे कि मुझे तुम्हे समजाने की कोशिश करने चाहिए तुम समजाने के लाए क्या तुम्टम अबाप लिए और लए यो को केटा, डॉक्तर ने सख्त मुना किया कि एरृती को किसी भी तरह का मानसिक तनाब लेने के लिए जिसका सीधा असर पच्चे पर होगा चाहे मैं कुछ भी कर लू तुमारी खुजी के लिए यह कि तुम्हें कोई फरत पड़ता है नहीं है किरती तुम कभी नहीं बतलो तुम ऐसे ही मुझे हर बार शर्मिंदा करती रहोगी बस कीजे वरुन जी आप इस तरह से सब के सामने अपनी पत्नी की बेज़ती नहीं कर सकते अच्छा और शद्दा जो यह मेरी ओफिस में, मेरे घर पे यहां बर सब के सामने बेज़ती कर रही है उसका क्या उसके ले तुम कुछ नहीं बोलोगी परुन जी, मैं आपके आगे हाथ चोड़ रही हूँ प्लीज सब के सामने यह करना बंद कीजिए बस बस अब हम इन दोनों की यह पेशर्मी नहीं सह सकते किर्दी, किर्दी किर्दी के तरफ से मैं तुम से माफी मांगती हूँ ते को तुम तो समझदार हो, समझती हूँ अच्छा, बस अवनी ही समझेगी तुमारी बहन के समझ कब ठीक होगी अब है, किर्दी ने ऐसा इसले किया क्योंकि कल के जगडे के बार उसने वरुन जी और अपनी को बाहर एक साथ देख लिया आप खुद ही सोचिए ना ऐसे हालत में वो अपने घुसे पर कैसे काबू कर पाएगी जिसका असर उसके आने वाले बच्चे पर भी पढ़ रहा है इस वक्त हमें ही कीर्थी को बहुत अच्छे से और शांती से समझाना होगा यह अच्छा है कीर्थी की तबियत खराब ना हो वो खुश रहे उसके हिसाब से हम जिंदगी जी है ना अभे बहस करना बंद करो श्रद्दा सही कह रहे है नहीं अभी इस बार श्रद्दा गलाद है तुम दोनों बेहनों की गल्तियों का ठेकरा हमारे सर पर फोड़ना बंद कर दो अब क्योंकि बत्तम इजी अब हम बरदाश नहीं करेंगे चलो भाई तुम जाबाभी अरे क्या हो यह जाबाभी आप चिलाता है रही है आपना बस आप पस यह ना धाली सजाते रहे हैं और वहां कीर्थी को इस खांदान की बहू बनाना जैसे सजा बन गई हम सब के लिए अरे पर तु हुआ क्या है बताईये तो अरे क्या बताईया आपको अबें किटी बाटी से नुकाल दिया गया उन भी उस नक्चडी कीर्थी की बज़े अपको पताईये उमारे तलाग शुदा होने पस आज लोगो कुछ चमाट मानने का मोगा मिल गया जा कर देखे बार मौले में ना हमारी थू तू हो रही है उन कीटी की बज़े से वाजी अबर तुम अबर तुम उनी वहन को पता देगा कि उसकी बज़े से हम जो जेल रहे ना छोड़ेंगी नहीं उसे हर बात का बदला लेंगे हिसाब लेंगे उसे बता रहें हमारे पती की बज़े से जित्वी बद्नामी अमारी नहीं हुई है ना तुमारी बेहन की टीकी बज़े से होरी है अमारी पाशाद हो शहीर तू मम्मी, मैं सोनियो को कॉलेज छोड़ने जा रहा हूं, वहीं से दुकान निकल जाऊँगा और कीर्थी के लिए ये अपने हाथों से लड्डू बनाये थे, सोचा उन्हें दे दे, इन दिनों में फाइदा करते हैं ना? जी कोई जरुवत नहीं है, यह सब हमारे लिए करने हैं किर्थी? नहीं पापा, आप हमें नहीं डाटेंगे इनके बेटे सब के हाथ से निकल गया इनने बोलिये, पहले उन्हें जाकर देखे किर्थी बेटाब, अब शान्थ हो जाएए और हमें बताईए कि हुआ क्या हुआ यह कि आपको ना, आपके बेटी की गलती नहीं दिखती या तो वरुल जी हमारी तरह आपको भी बेवकूब बना रहे हैं तमीज से बात करो किर्थी पहन जी, इसकी तरफ से मैं माफी मांगता हूँ हाज कर पतानी कि यह बहुत चुचड़ी हो गए यह यह नहीं भाई साब, इन्हें पूरा हक है अपनी बात रखने का किर्थी बेटाब, हुम वरुन से भी बात करेंगे लेकिन आप एक बार घर तो चलिए हम सब साथ मिलकर इसका हल निकालते हैं ना उस घर में फिर से हम जाएं बेज़दी करवाने जहां वरुन जी हमें इस हालत में अकेला छोड़कर उस अमनी के साथ बाहर अयाशी कर रहे है बीजी क्या बच्चे पैदा करने वाली मशीन होती है जिसको कोने में छोड़ दिया और चली गए यह संसकार है आपके घर के नहीं बेटा हम आपको यही तो समझाने आये थे कि आपको कोई गलत फैमी हुई है वो दोनों से बचपन के दोस्त है जो जो क्या जो अब जवान हो गए और जिनके जल्वे ना हमने अपने आखों से देखे हाथ से निकल गएं आपके हुनहार बेटे यह बेटा ऐसा नहीं है बलकि आज तो वो दफ्तर से भी जल्दी निकले ताकि यहां आके आप से बात कर सके निकले होंगे जल्दी पर कहा है आए हम से मिलने ओ हाँ क्योंकि उनको ना अवनी के साथ बाहर जाके कॉफी जो पीना था पापा हमने अपने आखों से देखा है कैसे दोनों हाथ में हाथ डाल कर कॉफी शॉप में बैठे हुएटे हैं मा एक बात बताई है कॉफी के साथ कॉफी के साथ कॉन सा ओफिस का काम होता है अंगर से बाह के बारे में पापा आपको आज भी लग रहा है आज भी लग रहा है कि हमी गलत है तो ठीक आप दीदू से पूछ लीजिए दीदू भी हमारे साथ थी और आप अपने बेठे को दुरोप नहीं पाई इसलिए हमें आगे समझाने कि हम घर वापस चले उस दोखे बाद के पास तब इस से बात करो किरती जब तक जब तक वरुन जी उस अपनी को अपनी जिंदगी से बाहर नहीं फेकेंगे हमसे माफी नहीं मांगेंगे हमें मनाएंगे नहीं तब तक उस घर में दुबारा हम कदम नहीं रखेंगेंगे झाल झाल आप किराज अकेली मिली गई तो बचेगी नहीं तू आज को आप मुझे ऋच्याफ जञे, जूफज मुझा जातों कि गुवारों कि उता Goodnight वड़ाब! शच्छारू पेर संसिवा, नमस्कासी नहीं हूँ! शच्छारू नहीं हूँ नहीं हूँ! पहुत हिम्मत दिखा के तू इस घर में घुझ गुझ गया है ना तो आप हिम्मत है तो अपना चेहरा भी दिखा झाल के अजरां है